हलो without my video तो आये, आपको एक के बारे में कुछ बताने जा रहे हैं जिसे आप घर पे तैयार कर सकते हुँ दोस्तो जिसे आप किचन में भी यूज करते हो सलाव बनाने की काम में भी यूज करते हो दोस्तो तो ये देखिए हमारे छोटे-छोटे टामाटर का पौधा है इनके देखिए इस तरह से छोटे-छोटे जड़ निकल आए हैं और मैंने इस डब्बे को काटकर इसमें बीज छिड़कर टामाटर का बीज जो हम दो होते हैं जो आपके पास सड़े गले टामाटर उसको भी के घर पे अराम से तैयार कर सकते हो दोस्तों पर सड़ा हुआ बीज का पौधा सड़े हुए ही निकल आएगी तो देखि इस तरह से मैंने टामाटर का पौधा अपने च्छत के उपर एक डब्बे में लगाई है और ये टमाटर का पौधा देखी इस तरह से इनकी क्लाबर आते हैं टमाटर तो बहुत ही काम का चीज है खाने में रिस्वाद लगता है आपको कीचन में भी बहुत ही यूज होती है दोस्तों तो टमाटर का पौधा घर पी अवस लगाएं उगाएं तो इससे आपको बहुत सारे फायदे मिलेंगे आपका घर का सोभा बढ़ेगा दोस्तों इस तरह से मैंने आपको दिखा रही है और भी चलिए तो हम देखें मैंने अलग गमले में भी लगा कर रखी थी इस तरह से बड़े पौधे हो गया है और भी मैं सकते हो तो हम लोग बाजार से खरीद कर लाते हैं टामाटर सोस तो आप घर पी भी बना सकते हो दोस्तों टामाटर तोड़कर तो चलिए मैं आपको दिखा रहे हूं टामाटर का पौधा इस तरह से देखिए मैंने टामाटर का पौधा किस चीज में आपको लगाई है यह हमारे प्लास्टिक का भोरी है इसमें मैंने मिट्टी भर रखी है और इसमें टामाटर देखिए आप कितने सुन्दर और कितने गुच्चे गुच्चे लगे हुए हैं बिल्कुल अंगूर की तलरा देखने से लग रहे हैं ये टामाटर बिल्कुल भी सड़ा हुआ नहीं है इकदम फरेश और बणिया सुन्दर टामाटर इसमें लटके हुआ इस तरह से आप घर पे अधी लगाते हो अपने से और इसका पालन पोशन करते हो इसको देख भार कर सकते हो समय से खाद डालना है समय से पाने डालना है तो आपके घर पे ही हर सब्जिया निर्भर मिलेग तो इस तरह से आप तर्माठर देख रहे हो तो तरह से लगे हुए है और इनका कलर देखिए कितनी खुब्त लग रही है कम लोग बोलते है लाल लाल का मतलब टामाटर इस तरह से पोधे में लाल लाल टामाटर आए हैं दोस्तों तो यह टामाटर को आप अपने घर पे उगाए और इससे आप ज्यादा जानकारी लेली मेरी वीडियो में आप अगर टामाटर पाके हुए टामाटर है तो उनका बीज निकल कर शिड़ लग दिजिए तो उससे अनेक पोधे आप गमले में तयार कर सकते हो और जब बड़े पोधे होते हैं तो आप अलग-अलग हिस्सों में आप इस पोधे को लगा दो दोस्तों और इस तरह से आपका टामाटर रेड रेड एक दम निकल आएंगे आप पुखाने में भी आपक कमात्रे में लगे हैं यह लग रहा है कि कम से कम 25 से 30 टामाटर इक पोधे में निकलाएं हैं इस तरह से आप अपनी टामाटर का पोधा घर पी अवस होगा हैं दोस्तों यह छोटे पोधे लग त्यार कर लिए उसके बाद जब बड़े होते हैं तो उसको आप हर हिस्सों में अलग अलग जगह पर आप अलग अलग गमले में या आपके पास कोई समान इवलेवल नहीं है तो आप बोरे में जिसमें आटे खरी लाते हूँ उस बोरे में मिटी भर कर आप लगा सकती हो जैसे मैंने इस तरह से अपने टामाटर को पोधा उगाई है और यह टामाटर उस और खुब्सूरत लगे हुए हैं पोधे में दोस्तों तो इस देखिए यह वीडियो आप लाट तक अवस देखिए और मेरी वीडियो को देखकर लाइक कर देना दोस्तों सस्क्राइब कर देना और यह बाइबार